दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप chat gipd की मदद से अपनी एक ebook क्रिएट करोगे और उस ebook को डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म पे सेल करके आप पैसा कमाओगे। वैसे तो इस वीडियो को एक मिनट में कंप्लीट किया जा सकता है, सिर्फ ये प्रोसेस बता के कि कैसे आप chatgipd से ebook को क्रिएट करोगे एंड Amazon KDP के ऊपर उसको सेल कर दोगे, या फिर अपना खुद का एक फनल या फिर पेज बना के आप उसको सेल कर दोगे। लेकिन इस प्रोसेस को कम्प्लीटली प्रैक्टिकली कैसे करना है वो समझाने के लिए आपको 10 मिनट इस वीडियो को देने होंगे। इस वीडियो में मैं आपको कम्प्लीटली बता दूंगा कि chatgipd कैसे जो है ebook आपको क्रिएट करके देगा एंड उस ebook को आप, आप आगे जो है सेल कैसे करोगे। सो, सबसे पहले शुरुआत करते हैं chatgipd से ही टाइटल पूछने की, यानी कि हम किस टॉपिक के ऊपर ebook बनाएंगे। सो, यहाँ पे आपको टाइप करना होगा suggest me some title for ebook on money. So आप जिस भी टॉपिक के ऊपर ebook चाहते हैं उसके बारे में यहाँ पे आप टाइटल पूछिएगा तो chatgipd आपको जो है यहाँ पे टाइटल बना के दे देगा। अब देखिए, इन्हीं में से आपको टाइटल सेलेक्ट करना है। आप चाहे तो कोई और टाइटल भी सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन chatgipd जो टाइटल बना के देगा वो I think one of the best होगा। सो, यहाँ पे अपन ये जो है financial fitness building a stronger financial future, इस पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर ebook अपन आज क्रिएट करते हैं। सो, देखिए, इस टॉपिक को मैंने यहाँ पे ले लिया, कॉपी कर लिया और मैंने यहाँ पे इसको पेस्ट कर दिया एंड chatgipd को कमांड दूंगा अभी write a ebook on this topic. So यहाँ पे जैसे ही हम chatgipd को ये कमांड देंगे, chatgipd हमारे लिए ये कंटेंट बनाना शुरू कर देगा। अब देखिए, दो चीज़ें हैं, या तो आप इंग्लिश के अंदर कंटेंट बनाएंगे या फिर हिंदी के अंदर। करंटली मैं आपको इंग्लिश के अंदर बना के बता रहा हूँ, आप चाहे तो हिंदी लैंग्वेज का यूज भी कर सकते हैं। सो देखिए, जैसे ही मैंने chatgipd को ये कमांड दिया write a ebook on this topic, तो chatgipd यहाँ पे काम करने लगेगा। सो, दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हो हमारे सामने यहाँ पे हमारी पूरी ebook का जो बेसिक फॉर्मूला है वो आ चुका है। अब देखिए, ebook का इंट्रोडक्शन हमारे सामने है। सबसे पहले title financial fitness building a stronger financial future. So उसके बाद हमें इंट्रोडक्शन देखने को मिला। उसके बाद हमें इस ebook के अंदर टेन चैप्टर देखने को मिले। फिर एक कंक्लूजन हमारे सामने आया। अब देखिए, आपको लग रहा होगा कि ebook जो क्रिएट हुई है वो काफ़ी छोटी है, क्योंकि जो चैप्टर है उनमें हमें तीन तीन टॉपिक दिए हुए हैं, ना कि उनका जो है पूरा एक्सप्लेनेशन। सो अब देखिए इन चैप्टर्स को अपन कैसे तैयार करेंगे। चलिए इन चैप्टर की जो हेडिंग है उसको अपन कॉपी करते हैं एंड यहाँ पे chat gpt को ये जो है पर्टिकुलर कमांड अपन देते हैं। तो देखिए chat gpt हमारे लिए ये पूरा चैप्टर यहाँ पे तैयार करके दे रहा है, जैसा कि आप यहाँ पे अपनी स्क्रीन के ऊपर इजीली देख पा रहे हो। सो, जैसे ही हमने chat gpt को ये पर्टिकुलर चैप्टर लिख के दिया, the fundamental of financial fitness, यहाँ पे आप देख सकते हैं हर एक चैप्टर में डिफरेंट डिफरेंट सेक्शन इन्होंने बना के दिए। अब अगर आप और इन डेप्थ जाना चाहते हो तो यहाँ पे देखिए आप हर एक सेक्शन के बारे में भी यहाँ पे chat gpt को कमांड दे सकते हो। chatgpt आपको जो है उस सेक्शन का इंट्रोडक्शन एंड उसके रिगार्डिंग इन डेप्थ जो कंटेंट होगा वो भी यहाँ पे पूरी तरह से बना के दे देगा। अब देखिए chat gpt को इस तरह से डिजाइन किया गया है कि इसको आंसर देने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता। अब आपको डिसाइड करना है कि आपको कितने डेप्थ तक कंटेंट बनाना है। अब देखिए आगे अगर आप ebook बना के सेल करना चाहते हो तो उसमें कंटेंट यूनिक होना चाहिए, कुछ इंटरेस्टिंग होना चाहिए, पब्लिक के लिए हेल्पफुल होना चाहिए, तभी देखिए आपकी ebook सबसे ज़्यादा बिकेगी। अब देखिए काफ़ी लोगों ने तो ebook बना के ऑनलाइन बहुत ज़्यादा पैसा अर्न कर लिया है। एआई की मदद से उन्होंने ebook बनाई, इंस्टाग्राम के ऊपर, फेसबुक के ऊपर उन्होंने ऐड चलवाए एंड उस ऐड की वजह से उनकी रीच हुई बहुत ज़्यादा लोगों तक। बहुत ज़्यादा लोगों ने वो ebook खरीदी क्योंकि उन्होंने हिंदी में बनाई एंड इन टॉपिक के बनाए, जैसे कि online paise kaise kamaye, इंस्टाग्राम से पैसे कैसे कमाएं। सो ये वो टॉपिक है जो काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग में आज की डेट में रहते हैं। सो दोस्तों अब इस ebook को अपन को व्यवस्थित कैसे करना है, यहाँ पे देखिए चैप्टर है, चैप्टर के अंदर भी सेक्शन है, तो अब इसको पूरी तरह से व्यवस्थित कैसे किया जाएगा। सो अब देखिए जो पहला चैप्टर हमने यहाँ पे क्रिएट किया है, अब अपन यहाँ पे दूसरे चैप्टर के लिए जो है बेस बिल्ड कर लेते हैं। सो दूसरे चैप्टर का टाइटल मैंने यहाँ पे कॉपी किया एंड यहाँ पे कर देंगे अपन पेस्ट। तो chat gpt हमारे लिए दूसरा चैप्टर भी जो है वो बिल्ड करके दे देगा। इसी तरीके से आपको सारे के सारे चैप्टर यहाँ पे बिल्ड करवा लेने हैं। अब देखिए बिल्ड करने के बाद आप इसको पूरी तरह से व्यवस्थित कैसे करोगे, सो, वो करने के लिए आपको जाना होगा बेसिकली माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर या फिर आप किसी और वर्ड टाइप के हाँ प्लेटफॉर्म का या अल्टरनेटिव का यूज कर सकते हो। चलिए यहाँ पे मैं आपको बता के बताता हूँ, एक बेसिक आइडिया आपको दूंगा कि आपको ये सारी चीज़ें कैसे करनी है। तो मैंने यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ओपन कर दिया एंड यहाँ पे ये टाइटल जो है मैंने यहाँ पे लगा दिया है। सो, आप चाहे इसकी लेंथ बड़ी छोटी वो सब आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। सो, ये टाइटल रहेगा हमारा, ये टाइटल मैंने यहाँ पे बिल्ड कर लिया है। सो, अब इसके अलावा जो भी चेंजेज आप करना चाहते हैं वो यहाँ पे कर सकते हैं, उसमें कोई भी डाउट नहीं है। जिस टाइप का सिनेरियो आप यहाँ पे ऐड करना चाहते हैं वो यहाँ पे आप कर सकते हैं। सो सिंपली मैं यहाँ पे हाँ थोड़ी सी बड़ी लेंथ ऐड कर देता हूँ। सो, इसके अलावा जो आप यहाँ पे हाँ जिस टाइप का फॉन्ट स्टाइल आप रखना चाहते हैं वो भी टोटली आप पे डिपेंड करता है कि किस टाइप से आप अपनी ebook को बनाओगे जिससे कि लोग उस पर बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट लें। अब देखिए ये टाइटल जो है मुझे काफ़ी डिसेंट लग रहा है, सो मैंने इसको यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे अगर आप और कुछ ऐड करना चाहते हो और कुछ ऐड आप कर सकते हो। ऑफकोर्स स्मार्ट आर्ट हो गया, शेप्स हो गए। सो स्मार्ट आर्ट में मान लीजिए आपको कुछ ऐड करना है तो आप कर सकते हो। लिस्ट ऐड करनी है, कोई क्लिप ऐड करनी है, कोई word art, text book and पूरा का पूरा बेसिक डेटा आपको यहाँ पे मिल जाएगा जो भी आप यहाँ पे ऐड करना चाहते हो। अब देखिए मान लीजिए यहाँ पे मुझे लाइन ऐड करनी है तो यहाँ पे मैं ये लाइन ऐड कर दूंगा कुछ इस टाइप से, राइट। अब लाइन का जो शेप है वो मैं यहाँ से पूरा का पूरा चेंज कर सकता हूँ। सो अब हाँ करंटली मैं इसको ऐसे ही एक नॉर्मल वे में रहने देता हूँ। सो यहाँ पे आप ध्यान से देखिएगा अब आगे आपको क्या करना है। सो, आगे आपको अगेन chat gpt पे आना है। chat gpt से ये पूरा इंट्रोडक्शन अपन कॉपी करके ले जाएंगे एंड यहाँ पे जो पूरी डिटेल है बेसिकली वो अपन यहाँ से कॉपी करके ले जाएंगे। सो, आप अपने हिसाब से अपना ब्रेन लगा के भी ये चीज़ें जो है देख सकते हो कि आपको किस टाइप से ये करना है। लाइक like, अगर आप सिर्फ इंट्रोडक्शन यहाँ पे डाल के पूरा का पूरा चैप्टर यहाँ पे डालना चाहते हो तो वो भी आप ऐड कर सकते हो। लाइक यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, ये हमने यहाँ पे ऐड किया। उसके बाद सबसे पहले इसको जो है अपन पूरा कस्टमाइज कर देते हैं। फिर इसको यहाँ पे हाँ कुछ इस टाइप से ऐड कर देते हैं, या फिर अपन इसको जो है बेसिकली यहाँ पे पहले जस्टिफाई कर देते हैं। सो, अब यहाँ पे ये जो इंट्रोडक्शन है उसको मैं कर देता हूँ बोल्ड एंड हाँ, बाकी की साइज जो है आई थिंक परफेक्ट है। अब देखिए, अब मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ शुरू होती है। अब आप चाहे तो सिर्फ ये चैप्टर यहाँ पे डाल सकते हैं, या फिर आप चाहे तो इनके जो इन डेप्थ चीज़ें हैं वो भी यहाँ पे डाल सकते हैं। लाइक ये चैप्टर मैंने यहाँ पे डाला, इसको पूरा रिफ्रेश कर दिया, उसके बाद इसकी लेंथ थोड़ी सी बढ़ा दी मैंने एंड इसको कर दिया मैंने बोल्ड, राइट। इस टाइप से यहाँ पे मैं सेकंड चैप्टर का नेम ऐड कर सकता हूँ या फिर ये डिटेल ऐड कर सकता हूँ। तो करंटली मैं सिर्फ नेम ऐड करके बता रहा हूँ। एक बार आप सारे चैप्टर के नाम डालिए, फिर पहले चैप्टर की हेडिंग दीजिए, फिर ये पूरी डिटेल आप यहाँ पे डालिए। लाइक यहाँ पे देखिए, ये एग्जांपल के लिए मैंने दूसरा चैप्टर यहाँ पे डाल दिया। अब इसको यहाँ पे रिफ्रेश कर दूंगा एंड ये जो है इसको यहाँ पे फॉर्मेट पेंटर पे सेलेक्ट करके इस पे भी वो सेम फॉर्मेट में लगा लूँगा। सो मान लीजिए हमारी बुक में इतने ही चैप्टर है एग्जाम्पल के लिए। तो अब आगे का प्रोसेस क्या होगा, आगे सबसे पहले जो है यहाँ पे आप जो है कंक्लूजन डालोगे एंड उसके बाद जो है आप अपने पहले चैप्टर की पूरी की पूरी डिटेल यहाँ पे डालोगे। लाइक ये कंक्लूजन मैंने यहाँ पे डाल दिया, इसको मैं रिफ्रेश करूँगा। रिफ्रेश करने के बाद यहाँ पे आप दीजिए कंक्लूजन टॉपिक को बोल्ड कर दूंगा। अब यहाँ पे आप दीजिएगा, सो अब यहाँ पे ध्यान से दीजिए, अब अपन डालेंगे यहाँ पे पहला चैप्टर। सो आप जितना हो सके उसका पूरा यहाँ से कॉपी करके लेके जाइएगा एंड पूरे चैप्टर को जो है आप यहाँ पे डाल दीजिएगा, राइट। यहाँ पे देखिए पहला चैप्टर अपन ने कॉपी कर लिया, वर्ड में जाएंगे एंड यहाँ पे ये पूरा अपन पेस्ट कर देंगे। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं इसको जो है आपको रिफ्रेश कर देना है। रिफ्रेश कैसे करना है चलिए मैं बताता हूँ। सो आप इसको सेलेक्ट करेंगे चैप्टर वन तक एंड ये जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे, फॉर्मेटिंग पूरी रीसेट हो जाएगी। अब ये आपका पहला चैप्टर है यहाँ पे, तो इस चैप्टर को आप जो है यहाँ पे मेजर हेडिंग में कन्वर्ट करेंगे। फॉन्ट अगर आप चेंज करना चाहते हैं चेंज करेंगे एंड उसके बाद जो सेक्शन है उसको आप बेसिकली एडिट कर देंगे एंड अपने हिसाब से इसको पूरा इस टाइप से सेटअप कर देना है।
अब जब आपकी ebook पूरी तरह से तैयार हो जाए उसके बाद आपको जाना है Amazon KDP के ऊपर। Amazon KDP एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे आप कोई भी ebook सेल कर सकते हो, कोई भी हार्ड कॉपी बुक सेल कर सकते हो एंड जो बेसिकली ड्राइंग बुक्स रहती है वो भी आप यहाँ पे सेल कर सकते हो। अब देखिए आपको तो यहाँ पे एक बार बना के डालनी है, लाइफ टाइम तक जब तक वो ebook सेल होती रहेगी आपको उसका कमीशन, आपको उसकी अर्निंग मिलती रहेगी, रॉयल्टी मिलती रहेगी। तो अगर एक बार आपने ये काम कर दिया तो आपके लिए एक लाइफ टाइम की इनकम का सोर्स जो है क्रिएट हो जाएगा। सो दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पे पहली बार आए हो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching friend.